स्वागत है आपका YouTube चैनल टेगनेडीसी में दोस्तो आज हमारे पास एक हैंट्ट्रेट है जो कि आपका कोको का F1 है कोको का F1 है जो की complete dead है अब इसे चेक करेंगे कि dead हैंट्रेट को आपको चेक कैसे करना होता है जातर हमको प्रॉब्लम आता है dead इंट्रेट को F1 को find कैसे करते हैं जोस्तों यदि आप भी deep knowledge लेकर अपनी swap पर अच्छा काम कर सकते हैं तो हमारा online class start होने बाला है 15 तरिक से start हो गया है अगर आपको आपको जोइन करना है तो आप 20 थारीक तरिक से जोइन कर सकते हैं जिसमें आपको सबसे बहतर से बहतर training मिलता है आपको जिसमें अभी आपकी सभी class live होती है और वहां पर आपके सभी फोल्ट क्लियर करा जाते हैं चेक करेंगे कि अच्छिव में क्या है जो कि आपका DC मसीन में बहुत ही ज्यादा current कंजस्टन लो ले रहा है कितना only 10 मिली एंप्या current ले रहा है तो इसका मतलब है कि हम किस site हमको काम करना है या हमको इसमें किस तरह से फोल्ट को find करना है तो वीडियो को एंटर देखना तब ही अप समझ पाएंगे हम देख लेते हैं तो हम यहाँ पर एक बार बैट्डी का पत्ता निगाल देते हैं और हम यहाँ पर set करेंगे यह ल्गा लेते हैं यहां पर हमने अपना डिश्यो स्प्लाई का जो बेल्ट को लगा दिया है और हम देखते हैं प्रोलम क्या देखो एक बार देखते हैं कि यहां पर मैंने पावर की प्रेस किया है और आप देखते हैं अभी मैं पावर की प्रेस करके रखा हुगा है अब मैं इसे छोड़ता हूं देखो इसमें क्या प्रॉब्लम है कि अल्ली यह 11 अब ले रहा है मतलब कि तीन टाइप का डिए रहा है देखो यहां पर मैं प्रेस करूंगा और देख सकते हैं आपको 11 इस टाइप का मतलब कि यह जो करेंट करने से वह आपका हंड्रेट से नीचे है हड्रेट से नीचे है और यह लोग बूटिंग कह सकते हैं आप इसे लोग बूटिंग कहेंगे और यह छोड़ने पर जीरो हो रहा है इसका मतलब है कि प्रॉड़म इसमें कहां से हो सकता है तो जैसे हम लोग जानते हैं कि ऐसा केसमें हम लोग जानते हैं कि जब हमारा आपका यह कंजिस्म कर रहा है तो मतलब कि फॉन में कही ना कही तो प्रॉब्लम है इस बोर्ड में आपका कोई काम ने हुआ अभी अपका और यह आपका लेट साइड देख लेते हैं एक बार तो यहां देख सकते हैं यह जो आपका इसमें जो CPU लगता है वह आपका यहां पर यहां पर इसकी सभी लगी हुई है और यहां पर यहां पर आपने देखा जैसे हमने अपने जो लगाया तो इसएट में आपका डीजी मसीन का रेटिंग कितना था उल्ली 10 मिली एंपीय करिंट इसका मतलब कि पर करने पर यह उली 10 111 यह 12 छाप का मिली जाता है तो हमारा problem CP को श्राइट होता है power IC हमारा output okay कर रहा है तो इसमें क्या है कि इसमें जो current है वो low है इसका मतलब है कि यह problem power IC या power IC या charging IC या आपकी problem है क्योंकि अगर हमारा कोई भी phone DC machine पर कुछ भी current लेता है तो इसका मतलब होता है कि हमारा बीपेच पावर की line okay है तो हमें इसमें सभी लाइनों को step by step check करना होगा यदि हमारे bug voltage हमको मिल जाते हैं तो हम सीधा CP काम करेंगे अगर bug voltage नहीं बनते हैं तो हम फिर हमको काम करना होगा इसके सभी लाइन चेक करने पड़ेंगी बीबेट बीपेच बीओबी फिर आपकी बग फ्रेल दियोस इसके अलाबा फिर रेम के voltage हमको सारे बोल्टों का reading लेना होगा तो यहां पर इसका reading लेंगे यहां का अगर ग्राउंड है इसके बाद यह देख सकते हैं कि यहां का reading आपका चारह सार वह जो की reading ठीक होता हमारा एक बार मीटर की प्रॉप और आप जो भ। प्रॉप राप जेंज कर लेते हैं, तो फशन के ब्लेक ग्राउंड की रहें है, से चेक करेंगे मतलब कि यहाँ पर आपका एक तारफ प्लस हा रहा है, मतलब कि एडिञ आप सही करेंगे यह ओके है आपका यहां से अंगर चलेंगे यह लईन आपकी हैं दोनों यहां भी अपका और यह भी ओक्टक पर deixa करें करने तो यह भी होती क्या है यह गाला जालते हैं यह जासे पर बहँ मिलताता है Under और ऐपने आपका चढ़ा हुआ नहीं है पर यह वाथ है बहुत लोग करंट चैमिस सर ले रहा हम लोग जानते हैं कि हमारा सभसे पहले बीवाइट जब हमारा कोई भी हैंट वाश मोई सपल्याई से कुछ भी करंट लेता है तो इसका मतलब है कि में बह बंन रहा है मेरा बन रहा है तो मेरी चार्जिंग आइसी की तरफ से कोई दिक्कत नहीं प्रोडम कहीं ना कहीं पावर आइसी की तरफ से तो हम एक बावर आइसी के सभी लाइनों का रीडिंग लेंगे जिसमें आपकी वक एल्डियोस बोल्टेज होगा तो यहाँ पर यह इसका लगा हु कि यहां पर है हमारी पावर आइसी क्योंकि यहां पर आपका यह सीप्यू का सेक्शन है यहां पर आपका यूपस होगा ओर यहां भी एक आपका आइसी होगा आपका यहां पर फह क्या होगा है यहां पर इसा इसने पर नंबर क्या है पी एम एट और फाइव मतलब कि हमारा यहां पर थेखा यहां कि om इस प्राइब तर्फ और यहां भी होक्तक करेंगी में कि यहां पर हमारे पास यह हमारा पावर आई सी जो कि आपका 845 पीम है तो हम एक बारी से देख लेते हैं यह आप आवर आई सी इसको तोड़ा साप करते हैं यह आपका 845 तो इसके पास लगने वाले हमको सभी बक और एल्डियूस चेक करने पड़ेंगे जो हमारा करेंट है वो बलुको लो है अज़ा हम लोग जानते हैं कि जब तक हमारा करेंट कोई भी चालिस से पार नहीं जाता है तो हम उस पाइन पावर आईसी को ठीक नहीं बोलते हैं तो यहाँ पर लोग बूटिंग हो रहा है तो हम एक बार इसकी जाली को कट कर देंगे कर दो हम लोग खावर जाईसी मेरा कर देंगे को डिक चाली को भी बार आफ शब्ड़र थाप जावर पर भी को कर देंगे हम उतना हिस्सा कट करेंगे जितना की हमको चेक करना है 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 तो यहां पर हमारी लगवग सब्सक्राइब को नजर आ गया है और यहां पर जितने भी कैप्सिटर हैं वह भी हमको यहां पर दिखने लगे है थोड़ा सा और कट कर लेते हैं झाल आपको जितना जरुवत है उतना ही कड़कारें तो यहां पर मैंने यह जो पावरा इसी है उसका एरिया कट कर लिया है तो हम एक बार इसका रीडिंग लेंगे तो यहां पर रीडिंग ले लेते हैं यह कोईल का रीडिंग आपका देख सकते हैं लो आ रहा है इसके पीछे मैं आपको दाँगा low reading क्यों आता है, यहां भी reading आपका ok है, यह reading book है आपका, यह reading book है, यह reading book है, देखो, इतनी औरी buck quail होती है, जो कि CP के लिए voltage देती हैं, या RAM के लिए voltage भीजती है, तो इन पर reading हमारा कम आता है, इन पर जो हमारा रीडिंग है वो कम आ सकता है यहां पर जो रीडिंग है इनका लास्ट 20 20 तक रीडिंग हो सकता है या इनका 15 15 तक रीडिंग अगर होता है तो आप समझो इन लाइन में स्वर्टिंग नहीं है इनमें हमेशा लो रीडिंग ही आता है तो यहां पर देख लेंगे यहां पर यहां भी क्लियर है बाकी यहां पर आपका बीविच पाउर आता है वह उसका लाइन क्लियर है आपका यह को कि यहां पर हमको सौर्टिंग नहीं लग रहा है यहां तो कि यहां पर आपको सही बॉल्टे हावार रेख न परिश्लिम्स डाइक्ल बंगया इसका मतलब हो गया कि यह ज pasti पर तरफ से चला दा मैं सिपी के तरफ से भी ऐसा हो जाता है जब लोग वूटिंग हमारा होता है तो हम एक बार वोल्टेज चेक करेंगे लेंगे वोल्टेज क्लियर हुए तब हम आगे चलेंगे बाद वहको करना पड़ेगा जो दबल डेकर तो लगाते हैं यह चार्जिंग पढ़ता और लगाएं है है कि मैं यहां पहला जिए चार्जुर मैं लगा द की अब कर लेंगे पहिए को यहां कि अ कि को यहां पर मारा जो बीपिफिा वार है उसका बॉल्ट say रहा है इसका मतलब हमारा भी पच्वा लाइन सॉट नहीं है क्योंकि हम लोग जानते हैं और कुछ भी करेंट मॉयल लेता है तो इसका मतलब है कि भी बन रहा है तो यह लाइन हमारा सॉट नहीं है एक बार हम कोई के वोल्टे चेक कर लेंगे जैसे इन कोई कोई बनेगा हमारा तो द है वही आ रहा है देखो जितने भी आपके कैपिस्टर बाहर लगे हैं जिन सब पर आपका भी विच आ रहा है इसका मतलब यह होता है कि जितने हमारे कोईल बाहर होंगे जैसे आपके देख सकते हैं यह कोईल वन टू थ्री फॉर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टें लेवल इसे बाहर उतने ही कैपिस्टर आपकी ज्यादा तर देखने मिलते जितना हम बारा कोई लोगा उतना ही बीपिछ पावर का कैपिस्टर बाहर लगाए जाए जाएगा आईसी के पास तो यहां पर क्लियर है कि हमारी लाइन में स्वर्टिंग नहीं है पर हमारा बक वॉल्टेज नहीं बन रहा तो इसका मतलब है कि प्रोड़लम हमारा कहीं नहीं कहीं हमारा पावर आईसी की तरफ से ही, मतलब मतलब हम क्या समझेंगे कि मेरा पावर आईसी काम ने कर रहाए पर इस IC को input मिल रहा है, input या IC हमारा on उने क्लिक है चाहिए से BPH power, तो इसको ये बुल्टी मिल रहा है अब क्या है कि अब हमको एक बार charging IC की तरफ देखना होगा तो charging IC इसका एक बड़ा charging IC है, उसको भी एक बार देख लेते हैं, उसके पास भी एक बार reading ले लेते हैं तो यहां पर तो clear है, यहां पर कोई समस्या नहीं है तो एक बार हम उसका भी reading ले लेंगे, अगर वहां पर भी reading अगर ठीक होता है क्योंकि वहां से हमारा एक voltage बनता है, जिसमें आपकी दो power IC होती है, वहां से आपका वी बोल्टेज बनता है जैसे आप लोगों दे वी पिज पावर, जैसे आपका एक voltage है ऐसे ही हमारा एक वी बोल्टेज होता है यहां से वी बोल्टेज कहां बनता है वहां लाइन को में चेक करना होगा क्योंकि यहां पर सभी को चेक कर चुके हैं इसके लिए हम डाइगराव एजाते है यहां से यहां से जिए आपका यहां पास लगने वाले सभी कोईल और केपिसटर का रिटन ले ले लिया दूसरा होता वी यह भी एक टाइप का मतलब को मेंटेन करने के लिए जैसे हमारा बैटरी के वोल्टेज जैसे हमारा बैटरी के वोल्टेज या बैटरी को लोड को कम करने के लिए हमने बनाया वीपेच पावर अब उसको भी उसके लोड को मेंटेन करने के लिए हमने बनाया यहां पर हमने देखा कि यहां पर हमारा सभी जो बग वोल्टेज लगा हुआ है उसका जो कोईल भूसब का रीडिंग ठीक आ रहा है। अगया कोकि हमने कोईल का वोल्टेज इसी नहीं लिया कोईल का मिल जाता यहां पर प्रणॉख हमें समझ में आता कि हमारा जो problem जो प्रोलोंम है पर यहां पर हमें कोई भी sorting नहीं मिल फुलम हां फुल परकूई लाइन में मिल तो स्फॉर्टन गाए तो यह बार тогда अफ पास भी सभी सप्ध slich क्रेंगों टाइब सभी कोई लगा खोगा उन सब यह लेंगे उसके इन्पुट आउट्पुट सभी लाइनों का रेडिंग नहीं होगा क्योंकि यहां पा तो सॉर्टिंग है नहीं तो यहां से कट कर लेंगे कि यहां पर हमें बिल्कुल आराम से कटिंग कर रहे हैं जिससे कि हमारा वोज कि देका दन्हों कि है तो यहां पर हम ने चेप किया है तो यहां पर अनको देखो एक दो इन, चार-5 प्लॉप की यहां पर हमारी पांच कोले लगे हुई है यहां पर हमारे यह 5 कोले लगे हैं और हम एक बार इनका सबका रिटिंग ले लेंगे क्योंकि यहां से हमारा सेकंड वोल्टे बनता है बी यो भी वोल्टे अगर हमारा वो लाइन भी हमारा के लिए रहे तो उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे अब मैं सबका रिटिंग लेंगे एक बार यहां पर तो यह तो हमारा वही है जो हमारा था बीपिश पावर वो तो हमारा के लिए रहे है इसका देखेंगे यहां पर यहां भी कोई ठेक है आपका यह रीडिंग ओके आरा आपका यह भी ओके आपका यहां भी ओके है यहां भी ओके है यह भी ओके आपका यहां भी ठेक है देखो यहां भी ओके आपका तो यहां पर देखेंगे आप यह देखो यह दोनों केप सोट आ रहा आपका तो यहां पर देखो यह दोनों केप सोट है आपका देखो यहां भी रीडिंग और यहां भी सेम रीडिंग है मतलब कि मेरा यह लाइन सॉट है यहां पर देखा कि हमको यहां पर यह दोनों कैपिश्टर सौट मिल रहा है अब हम देखेंगे डागराम एक्चली यह लाइन कौन सा है और भी हम यहां पर शेक कर लेते हैं वाकिश जो बचा है कैपिश्टर आपका यह ठीक है आपका यह ठीक है हमारा यहां पर यह दोनों जो कैपिश्टः आपके लगे हैं दोनों कैपिश्टः आपके सौ्ट आ रहे हैं तो हम को एक बाद देखना को डियागर्म में कि एक्शली लाइन कौन सा है और यहां पर हमको यह सौ्टिंग मिला जैसे हम लोग जानते हैं ने nonprofits के तरब करतेके तो हमारा हुए अभी जो पावर आइसीव से नीचे नीचे ही है अबना इसी earth करने के सबीकर रीडिंङ लिया यहां पाथ है उसके बाद रहुत हमने यहां पर जो भी थो सहिख निकला हमारा तो इसके बाद हमने फिर चार्च जीक करने के बाद फिर हम पावर आइसी तरफ जाते हैं फिर हमको निकाल की चेंज करना होता है वोल्टेश सायद तो कि सॉर्टिंग जब किसी लाइन में है नहीं तो सायद पावर आइसी किस तरसे डेमेज हो सकता है तो हमें चेंज करना पड़ता है तो यहां पर देखा तो हमको यहां पर यह यह पकर करते हैं यह एक टैब का यह का कोई आवर सप्षु टैगराम में सो को कॉपी करके पीष्ट मारेंगे देखेंगे एक्चली यह लाइन है कौन सा यहां पर हमने देखा यह आपका कैपिस्टर है C615 तो यहां पर डबल क्लिक करेंगे यह कॉपी हो गया और C दा डाइगला में जाएंगे और पीष्ट कर देंगे यह आपका और को करते हैं तो देखो यह लाइन आपकी वही है वी यो भी जो हम आपसे बोल रहे थे कि हमारे फोन में सबसे पहली लाइन होती है वीबेट जिनमें दो पावर आइसी होती है क्योंकि जिस IC के पास आपके पांच कोईल लगे होते हैं तो वह आपके इस टाइब की मोडल होते हैं तो यहाँ पर हमारा जो लाइन सोट है वो वी वी लाइन सोट है यह भी एक टाप का बीपेच पावर जैसा ही लाइन होता है तो यहाँ पर हमको इस लाइन यह लाइन हमारा बहुत जगया हुआ है जैसे कि यह लाइन हमारा यह साइज से बनता है जो कि चार्जिंगा ऐसी है जैसे हमारा यह लाइन बनता है जैसकते हैं यहाँ से आपका यह यहाँ पर एक वए है तो यहाँ पर आपका यह वोल्टेज ह है आपका मदल्लब कि हमारा यहां पर जो लाइन है यह लाइन यह बहुत जगे गया हुआ है इसमें आपकी चलेंग आइसी भी है यह आपकी पावा इससी है पोinka इता भी देखें यहाँ तो यहां पर जो यह वाला वॉल्टेज है जो हमने वॉल्टेज देखा, यह हमारा बीउवी वॉल्टेज है जो की बीपिच के बाद यह वॉल्टेज बनता है ठीक है तो हमारे इस लाइन में हim sorting है तो यह भी एक type का VPH जैसा ही VOLTEG होता है तोवे हमें इसकी sorting गठाना हैो क्योंकि हमारे इस लाइन में Sorting है अब हम ने देखा तो भी इस लाइन में इसके CaptionSort मिल रहा है देखो यह Short है हमारा LINE तो पहले हम एक बार इसमें voltage देखें देखते हैं, यहाँ पर हम voltage देंगे वही 4 voltage और आपका 3 MP देखेंगे पर सबसे पहले हम, देखेंगे हमारा कि साइट हीट होता है तो हम यहाँ पर एक बार देखते हैं voltage तो हम एक बार यहाँ पर चार बोल्टे और तीन अप्रे देखेंगे और देखेंगे हमारा किस साइट हीट हो रहा है तो यह हमने ले लिया है यहाँ पर हम लाएंगे ब्लेट और हम यहाँ से बोल्टे देंगे देखो यहां पर हमने 5 MP दिया तो 5 MP पूरा ही पूरा गंजब्शन हो गया इसका तो हमारा इस जगे पर हीट हो रहा है यह इस जगे पर यहां पर जो लगा हुआ है हमारा यह एक यहां पर कौन सा लैन आया हुआ है तो यहां पर जाते और देखते हैं विश्रम यह उसी लेंट किया है दुलैण हमारा कहा रहा हुआ यह पावय जीवर्द गया है और आप यहां पर देखेंगे कि यहां पर यह यहां पर आपके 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 यह लगाएंगे और छेक करेंगे। तो हमको यहाँ पर हलका सा हीटिंग मैसुस हो रहा है तो हम यहाँ पर लगाएंगे रोजन तो यहाँ पर हम लगाएंगे हम लगा लेतें पेस्ट से भी हमको मालम पड़ जाएगा। यह मन पीश्ट लगा लिया है और एक बदेखेंगे किस साइड मोल्टेग देना इसका तो हम इस वोल्टेज को यहां दे सकते हैं इस कैपिश्टर पर यहां पर यह लाईन हमारा यहे पर आया हुआ है तो एक बार हम फिर सेट कर लेते हैं वही सेट आटोमेटिक हमारा डीसिवा सप्लाइइ में अब हम बोल्टे देते हैं एक बार देख सकते हैं आपर यह वाला कैपिस्टर है वहाँ देखो यह जो आपका कैपिस्टर है यही सौट हो रहा है यहां पर यह वाला कैपिस्टर है वही सौट हो रहा है तो एक बार हम इसे निकालेंगे कि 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 इस कैपिस्टर को ये कैपिस्टर हमारा सौट ही है नहीं यह दो सुग्राउंड है आपना रिच्छ यहां रवार देख सकते हैं है वोल्टेज चेक करते हैं, वोल्टेज हमको मिल रहा है कि नहीं, उसके बाद हम आगे, तो यहां पर मैंने चार्जिंग के पता लगा दिया, देखो यह, अब लगाते हैं, चार्जर, मीटर आपका सेट कर दिया, वोल्टेज पर चेक करेंगे, जो मरा वोल्टेज बन रहा है कि नहीं अभी, जो कि 3.3 वोल्टेज आपका होता है, तो देखो यह हमारा था 20 पावर, जो कि हमारा 3.2 है, देखो यह, आपका बीओ भी है, 3.3, और देखते हैं, यहाँ पर हमारा कोईल के वोल्टेज बन रहे है, 0.6, 0.8, और देखते हैं, सेट हमारा चालू हुआ है कि नहीं, देखो यहाँ पर हमारा सेट चालू हो चुका है, एक बाद देखेंगे, देखो यहाँ पर हमारा चार्जिंग का लोगो आगया, मतलब कि वह बना बैटरी लो है, देखो, तो यहाँ पर मेरा सेट यह चालू हो चुका है, अभी मेरा बैटरी लो है, इसलिए आपको ऐसा सिस्टम आ रहा है, तो दोस्तों यदि आप भी समझके काम करेंगे, तो आप इस तरह से फोल्ड को फाइन कर सकते हैं, यह स्टेट को आप ऐसे रिपैर्स कर सकते हैं, धन्यवाद।